कि how many perfect cubes are there between 1 and this 100,000 that is 1 lakh which is divisible by 7 एक से लेकर एक लाख के बीच में कितने पूड़ घन हैं जो साथ से बिभाजित होते हैं आप मुझे पताओ कि कोई भी नंबर अगर 7 से डिवाइड होगा ठीक है तो आपको होगे वो नंबर मुझे ऐसा चाहिए 7 into something तभी वो नंबर 7 से डिवाइड हो सकता है 7 into something होना चाहिए उस नंबर को अगर मैं break करके लिखूँ तो उसमें एक 7 का factor जरूर होना चाहिए अब आपको होगे यहाँ पर क्यूब की बात की जा रही है तो अगर यहाँ पर क्यूब की बात की जा रही है तो आपको पता है कि जो भी मेरा नंबर होगा न वह एन क्यूब टाइब का होगा तो अगर आपका नंबर एन क्यूब टाइब का होगा तो आपको पता है आपको तो उस नमबर में ना यह तीन सेवन चाहिए फिर देर शुट भी ए सेवन क्यूब इन दाट नमबर दें क्योंकि मैंने आपको वही समझाया कि मैं यह चाहरा हूं कि एक नमबर मेरा साथ से डिवाइड हो जाए तो आपको पता है जब हम परफेक्ट क्यूब सी खोज रहे हैं में दो चलिए द्रह शिर्वात करते हैं और सोचते हैं तो आप अगर आप ध्यान से देखो कि 7Q की वैलू आपको बता है क्या होती है 7Q की वैलू आपकी होती है 343 है ना तो आप मुझे यहीं क्यूब के कितने फैक्टर यहां पर बन सकते हैं जो की परफेक्ट क्यूब हों चाहिए फिर आपको बता है एक अगला नंबर में आपको विजलाइस करा दूँ वह सकता है टू क्यूब इंटू सेवन क्यूब देखो आप जान से टू क्यूब इंटू सेवन क्यूब भी आपको देगा ऐसे ही त्री क्यूब इंटू सेवन क्यूब भी मल्टिप्लाई हो ज तो मुझे मेरे required cubes जो मैं जिनको खोज रहा हूं वो मिलते जाएंगे अब जरा मैं कहूंगा इस नंबर को आप ध्यान से देखिए ये नंबर किसके बराबर है ये नंबर आपका एक लाख के बराबर है ठीक है तो जरा थोड़ा सा ध्यान से सोचो अगर आफ 50 क्यूब के बारे में सोचते हो क्योंकि ऐसे नहीं करना कि लिखते जाओ लिखते जाओ और पता ऐसे थोड़े ना है जोगा धर देखना है आप एक 44,000 मिलने वाला यह तो डिफिनेटली यह 42 क्यूब से बड़ा वाला Factor मंट N cooking से चोटा वाला होगा तो आखरी जो factor आपको मिलेगा वह मिलेगा 42 क्यूब मतलब यह number आपको मिलेगा अब आप देखो आपने 7 से शुरू किया और 42 पे आ गए तो 7 into 1 से शुरू किया और 7 into 6 पे आ गया ठीक है तो मुझे कितने numbers दिख रहे हैं साफ साफ मुझे ऐसे 6 numbers दिख रहे हैं जो perfect cubes हैं और जो divide हो रहे हैं देखिए again this question was very good थोड़ी analysis आनी चाहिए और मैं वही कह रहा हूँ कि आपको बिल्कुल डरना नहीं है कि यह सवाल अगर आप पहली बार भी देख रहे हो ना तो भी आप exam में कर सकते हो यह कौन सा मुश्किल काम है सर आपको पस यही सोचना था इस question में कि 7 से divisibility लेकिन अगर perfect cube खोज रहे हैं तो मतलब 7 cube से divisibility यह था इस question का क्रक्स कि इस question में हमारी divisibility खोज तो हम 7 से रहे हैं जो question में दिया हुआ है बट actually में हमें divisibility 7 cube से खोजना है क्योंकि हमें perfect cube numbers चाहिए perfect cube केवल एक 7 contain नहीं करेगा उसमें 7 cube मौझूद होना चाहिए तो जब हमें 7 cube से divisibility देखनी तो हमें यही देखना है कि यह number किस cube से किस cube के बीच में आ रहा है ठीक है तो मैंने आपको बताए यह one cube दिख रहा है यह one cube से लेके 42 cube के बीच के number क्योंकि 42 cube ना एक लाग के बाहर नहीं निकलेगा 40 cube 64,000 है फड़ा सा approximation आना चाहिए और फिर आपके question में कोई दम नहीं बचा असानी से निकलेगा उमीद करता हूं आपको समझ में आया होगा question का आइडिया जानना बहुत जरोड़ी है कि क्या question actually में पूछ रहा है half task तो वहीं done हो जाता है इस तरह के सवाल में कोई complexity नहीं है पस थोड़ा सा अपने करते ना कि जो एक आदत है आपकी लगाए हुए सवालों को ही कर पाना वह attitude बदलना है bring the confidence you will rock magic करो गया अप एक्जाम में में वाउतारों आपको